नमस्कार, हमारे कार्यक्रम खास मुलाकात में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अनुज शुक्ला। हम इस कार्यक्रम के जरिए आपको राजनीतिक शख्सियतों से रूबरू कराते हैं और आज के हमारे मेहमान हैं बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और Uttarakhand और दिल्ली के प्रभारी shyam jaju जी। जाजू जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं सबसे पहले आपसे शुरुआत करता हूं Uttarakhand से। मैं आपसे जानना चाहूंगा, Uttarakhand में विधानसभा चुनाव नजदीक हैं, क्या तैयारियां हैं भारतीय जनता पार्टी की, किस तरह से आप कांग्रेस को, हरीश रावत को घेरेंगे?
Uttarakhand ये भारतीय जनता पार्टी के प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी जी ने निर्मित किया हुआ प्रदेश है। एक पर्वतीय प्रदेश की एक अलग आइडेंटिटी होनी चाहिए, यह हमारा सपना था। Uttarakhand में भारतीय जनता पार्टी का काम चप्पे चप्पे पर पहुंचा हुआ है, हर बूथ पर हमारे कार्यकर्ता है। आज भी सभी के सभी सांसद हमारे हैं, सभी मेयर्स हमारे हैं और आधा परसेंट वोट से हम विधानसभा में कम रहे, अन्यथा वहां भी हमारा अच्छा प्रभाव है। तो Uttarakhand हमारे हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट प्रदेश है, देवभूमि के रूप में, वीरभूमि के रूप में जाना जाता है। ऐसे Uttarakhand में आज जिस प्रकार की सरकार चल रही है उसको देखते हुए हमें ऐसा लगता है कि आज हमारी जो तैयारियां हैं, हम निश्चित रूप से आने वाले चुनाव में सत्ता में आने जा रहे हैं।
लेकिन आपका और भारतीय जनता पार्टी का चुनावी मुद्दा क्या रहेगा, खासतौर पे पहाड़ी सूबे के लिए?
आज Uttarakhand का अगर वो चित्र देखे तो वहां की जनता में बड़ी उदासीनता है, हताशा है, निराशा है। वहां की सरकार से जो उम्मीदें थी वो सरकार केवल नारों वाली सरकार रही है, केवल घोषणा करने वाली सरकार, हर एक आश्वासन देने वाली सरकार, पर उसकी आश्वासन पूर्ति और आज घोषणा, इसमें अगर अंतर देखा तो बहुत जमीन आसमान का अंतर है। इससे Uttarakhand की जनता दुखी है। Uttarakhand से बहुत बड़े पैमाने पे पलायन हो रहा है, वहां बेरोजगारी बढ़ रही है, एक भी नई इंडस्ट्री गए पांच साल में वहां पर आई नहीं। अटल जी के टाइम जो दिया हुआ पैकेज था वो इंडस्ट्रियल पैकेज वहां से खत्म किया गया और आपदा के कारण जो प्रस्थापित के होने के काम थे वो कामों में भी इतनी गति कम है, तो पूरे देश से आने वाले यात्रियों की संख्याओं में बड़ी कमी आई है। और Uttarakhand तो टूरिस्ट के आधार पर चलने वाला प्रदेश है। इस सब आधार पर मुझे लगता है कि आज जनता एक अच्छे विकल्प के रूप में भारतीय जनता पार्टी को देख रही है। यही हमारा प्रमुख मुद्दा रहे।
लेकिन क्या आप मानते हैं जाजू साहब कि जो राजनीतिक कद की अगर हम बात करें, खासतौर पे राजनीति में ऐसा कहा जाता है कि जो मुख्यमंत्री सरकार को अस्थिर करने के बाद एक बार फिर से बहुमत साबित करता है, उसका राजनीतिक कद और हैसियत बढ़ जाती है, तो ऐसे में क्या आपको लगता है कि मुकाबला दिलचस्प होगा?
आज के Uttarakhand की स्थिति को मैं स्थिरता नहीं कहता। आज भी बजट पारित करते समय उनको 33 वोट पड़े हैं, 70 का हाउस है। कई लोगों का स्पीकर का अधिकार का दुरुपयोग करके आप कई लोगों को डिस्क्वालीफाई कर देंगे और हमारा बजट पारित हो गया, हमारी मेजोरिटी हो गई, आप संतुष्ट रहे। जनता देख रही है, जनता ने देखा है आपने अपने एमएलए भी संभाले नहीं, आपके मंत्री पार्टी छोड़ के जा रहे, आपके पूर्व मुख्यमंत्री पार्टी छोड़ के जा रहे, ऐसी सिंगल मैन आर्मी की सरकार जनता पसंद नहीं करती।
लेकिन सर, आपके नेता भी बड़े-बड़े दावे कर रहे थे कि हाँ, और ज्यादा विधायक तोड़ेंगे, सरकार एक बार फिर से अस्थिर होगी, उसके, उसमें तो आपको सफलता हासिल नहीं हुई।
विधायक तोड़ने का काम हम नहीं करते, वहाँ हम एक समर्थ विपक्ष के रूप में काम कर रहे हैं। जो लोग अपने नेताओं से असहमति करके पार्टी छोड़कर बाहर आए, अपने भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई में उन्होंने साथ देने का संकल्प किया और उन्होंने बजट पारित होने में विपक्ष को साथ रहे, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये उनके पार्टी को सोचना चाहिए कि उनके विधायक क्यों छोड़ के जा रहे हैं, जनता में रोष क्या है, उसका दोष भारतीय जनता पार्टी को देने का कोई कारण नहीं।
एक और चीज मैं आपसे जानना चाहूंगा यहाँ पर कि कांग्रेस ने ये तय कर लिया है, अनाउंस भी कर दिया है कि हरीश रावत ही उसके मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार होंगे आने वाले विधानसभा चुनाव में। भारतीय जनता पार्टी किस चेहरे के साथ चुनावी मैदान में जाएगी?
कांग्रेस पार्टी से तो 10 विधायक पार्टी छोड़कर बाहर आ चुके हैं। आज भी पार्टी में अंतर्गत इतना, अ, मतभेद है, इतने बिखराव है, तो हम कह नहीं सकते। तो कांग्रेस वाले जब घोषणा करनी तब करे, रावत छोड़ के उनके पास दूसरा चेहरा नहीं है, दूसरे को वो आने भी नहीं देना चाहते। भारतीय जनता पार्टी में उसकी कोई कमी नहीं। चार-चार पूर्व मुख्यमंत्री हमारे पास है, सभी सांसद हमारे हैं, विपक्ष के नेता हमारे हैं, तो हमारे पास नेताओं की कोई कमी नहीं है।
मैं आपसे बहुत सीधा सवाल फिर से एक बार फिर से रिपीट करूंगा, मुख्यमंत्री पद के चेहरे के साथ आप चुनावी मैदान में जाएंगे या नहीं जाएंगे?
मुख्यमंत्री पद का चेहरा तय करना, इसमें रणनीति तय करना, स्ट्रेटेजी तय करना, ये हमारे पार्लियामेंट्री बोर्ड का निर्णय होता है। भारतीय जनता पार्टी ये केडर पार्टी है, ये कोई पारिवारिक पार्टी नहीं है, ये कोई व्यक्तिगत पार्टी नहीं है। तो सिस्टम के आधार पर पार्लियामेंट्री बोर्ड इसका उचित समय पर निर्णय करेगा और आपके माध्यम से हम जनता को बताएंगे।
आपने चार सांसदों की बात की जो अभी आपके मुख्यमंत्री रह चुके हैं। निशंक की बात करें, हम भगत सिंह कोश्यारी की बात करें, खंडूरी की बात करें, Uttarakhand की राजनीति में बहुत ज्यादा सक्रिय नहीं दिखते हैं, देहरादून से ज्यादा तो वो दिल्ली में पाए जाते हैं।
सांसदों का काम केंद्र में प्रतिनिधित्व करना राज्य का यही होता है। आज तीनों के तीनों पूर्व मुख्यमंत्रियों को केंद्र सरकार की बहुत महत्वपूर्ण कमिटीज दी गई हुई है। निशंक जी के पास आश्वासन कमेटी है, खंडूरी जी के पास एक कमेटी का चेयरमैनशिप है और भगत सिंह कोश्यारी जी के पास भी है। तो स्वाभाविक रूप से जो काम दिया है पार्टी ने, पर तो भी अपना बचा हुआ सभी समय का हमारे सभी सांसद उपयोग Uttarakhand की जनता के लिए करते हैं, Uttarakhand की जनता में वो रहते हैं।
लेकिन पिछले दिनों जो घटनाक्रम चला, खंडूरी जी तो इससे पूरा अलग थलग दिखे थे, भगत सिंह कोश्यारी जरूर सक्रिय दिखे थे, लेकिन खंडूरी जी और यहाँ तक कि निशंक ने भी अपने आप को कुछ हद तक अलग कर लिया था, या हम यूं कहें कि उसके बीच में इन्वॉल्व बहुत ज्यादा नहीं हुए थे।
इतने बड़े पार्टी में जब काम चलता है तो स्वाभाविक रूप से वर्क डिवीजन होता है, तो हर एक को काम दिया जाता है, उस हिसाब से लोग काम करते हैं। ऐसा कोई अंतर्भेद, अंतर मतभेद हमारे इसमें है नहीं। सब लोग एक बार निर्णय हो गया तो सब साथ में जुटते हैं।
Uttarakhand में तमाम छोटे जो राजनीतिक दल हैं, छोटे दल बहुत सक्रिय हैं और बहुत महत्वपूर्ण भूमिका भी निभा रहे हैं। बीएसपी भी है उसमें, यूकेडी भी है, एक फ्रंट पीडीएफ भी बनाया है और भी तमाम छोटे राजनीतिक दल हैं। इसमें ज्यादातर कांग्रेस के साथ हैं। क्या भारतीय जनता पार्टी चुनावी तैयारियों में छोटे दलों के साथ गठबंधन के कुछ राय बना पा रही है?
वहाँ यूकेडी, बीएसपी ऐसे लोकल कुछ दर है, उनका नाममात्र प्रतिनिधित्व भी है जो पिछले चुनाव में आया था, और बॉर्डर का बहुमत किसी को भी ना मिलने के कारण ये लोगों की भूमिका महत्वपूर्ण हो गई है। वैसे देखें तो Uttarakhand में दो ही पार्टी है, कई पैमाने पे कुछ पार्टी अपना अस्तित्व वहां प्रस्तुत करती है, पर जनता के मन में आज कांग्रेस का जो रोष है उसके अल्टरनेट के रूप में, पर्याय के रूप में केवल भारतीय जनता पार्टी है।
जाजू साहब, चुनावी मुद्दे में आपसे जानना चाहूंगा। आपने भ्रष्टाचार को लेकर आरोप भी तमाम लगाई, स्टिंग का प्रकरण भी बहुत ज्यादा चला, आप एक पर्दाफाश रैली भी करने जा रहे हैं। चुनावी मुद्दे हार्डकोर भारतीय जनता पार्टी के क्या होंगे? किस मुद्दे पर आप पहाड़ की जनता को लुभाएंगे चुनावी मैदान में?
लोकसभा चुनाव में भी हमने पूरे देश को क्षेत्रवाद, जातीयवाद, प्रांतवाद, इसके ऊपर उठकर राष्ट्र का विकास, देश का विकास, इस विकास के एजेंडे पर लाया था। बिहार और यूपी जैसे प्रदेश जहां जातिगत बोलबाला बहुत ज्यादा होता है, वहां भी हमने इस पर मात की और पूरे देश को यह बताया कि विकास का एजेंडा यह महत्वपूर्ण एजेंडा है। आज भी केंद्र में नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में और चौदह राज्यों में जहां जहां भी हमारी सरकार है वह विकास का एजेंडा यह हमारा प्राइमरी एजेंडा है, प्रमुख एजेंडा है। उसके आधार पर ही Uttarakhand को भी हम ले जाना चाहते हैं। और Uttarakhand की जनता जो अलग-अलग प्रदेशों में जो बहुत बड़े पैमाने पे पलायन हुआ है उनको रोककर अपने गांव में रखना चाहते हैं। उत्तर, Uttarakhand का वापस पुराना स्वरूप हम वहां पर लाना चाहते
लेकिन जाजू साहब, वो लोकसभा चुनाव था और जब विधानसभा चुनाव में जाते हैं तो बात स्थानीय मुद्दों की होती है, स्थानीय समस्याओं की होती है। वो समस्याएं किस तरह उजागर करेंगे आप?
हैं। गए पांच साल का कार्यकाल ऐसा है, शराब माफिया, खनन माफिया, बिल्डर्स, इन सब के माध्यम से Uttarakhand की जो लूट हुई है और इतने छोटे प्रदेश में इतने बड़े पैमाने पे जो लूट होती है और जिस प्रकार के स्टिंग सामने आए, अधिकारियों के स्टिंग सामने आए, मुख्यमंत्री के स्टिंग, स्टिंग सामने आए और अपनी मेजॉरिटी बचाने के लिए भी अपने पार्टी के विधायकों को भी पैसा देना पड़ता है। ये स्वरूप जो देखा, ये स्वरूप Uttarakhand की जनता को बिल्कुल पसंद नहीं है। इससे Uttarakhand की जनता बाहर आना चाहती है। तो स्वाभाविक रूप से इस सरकार के कार्यकाल में कोई रोजगार बढ़ा नहीं, कोई तरक्की नहीं हुई है और ये सब बातों का असर ये हुआ है, इस सरकार को जल्दी से जल्दी लोग विदा करना चाहते हैं।